हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। अभी तक हम लोगों ने संधि संधि के भेद, स्वर संधि स्वर संधि के प्रकार में दीर्घ स्वर संधि के नियम को और कुछ एग्जाम्पल को पढ़े थे। आज हम उसके आगे दीर्घ स्वर संधि के कुछ एग्जाम्पल को देखते हैं। देखते हैं सुखार्थ। सुखार्थ का संधि विच्छेद होगा सुख प्लस अर्थ, सुख प्लस अर्थ। सुख प्लस अर्थ को जब हम जोड़ते हैं, संधि करते हैं तो सुखार्थ बन जाता है। देखते हैं सुख का अ पहले शब्द का अंतिम वर्ण व्यंजन का खा है, खा में अस्वर लगा था और दूसरे शब्द के आरंभ में अर्थ में अस्वर लगा था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि दोनों अ मिलकर बड़ा आ दीर्घ आ बन गया है। इस प्रकार सुख प्लस अर्थ का सुखार्थ हो गया है। हम देखते हैं ई की मात्रा के एग्जाम्पल गिरि प्लस इंद्र, गिरि प्लस इंद्र। हम देख रहे हैं पहले शब्द के अंतिम वर्ण है र, र पर कौन सा स्वर लगा है? छोटी ई की मात्रा। और दूसरे शब्द के आरंभ में भी ई, इंद्र में भी ई लगा है। इस प्रकार देख रहे हैं दोनों स्थान पर छोटी ई आई है। र र पर भी छोटी ई है और इंद्र में भी ई आया, छोटी ई ही आया है। इस प्रकार दोनों मिलकर बड़ी हो, बड़ी ई बन गए हैं। इस पर, इस प्रकार हम देखते हैं गिर, गिर प्लस इंद्र का गिरीन्द्र हो गया। र पर छोटी की मात्रा का बड़ा, बड़ी ई आदेश हो गया है। अब हम देखते हैं ई की मात्रा के ही एग्जाम्पल नदी। नदी हम जानते हैं, नदी तो हम बोलते नहीं हैं तो इसलिए हम लिखे हैं नदी प्लस ईस, नदी प्लस ईस, नदी, नदीस। द में बड़ी की मात्रा है और ईस में भी बड़ी की, दोनों स्थान पर बड़ी की मात्राएँ हैं और दोनों का जब हम संधि करते हैं तो वहाँ पर भी बड़ी ई आया है। हम आपको पहले भी बता दिए थे कि आगे चाहे छोटी ई आए या बड़ी आए उससे हमसे मतलब नहीं है, लेकिन बाद में वो दीर्घ बन जाता है। देखते हैं नदी प्लस ईस, नदी में बड़ी ई, ईस में भी बड़ी ई, और जब हम संधि किए हैं तो वहाँ पर भी बड़ी ई हो गया है। इस प्रकार नदी प्लस ईस। अब छोटा ऊ का दीर्घ स्वर संधि में छोटा ऊ का एग्जाम्पल हम देखते हैं, भानु प्लस उदय। देख रहे हैं दोनों स्थान पर ऊ आया है, दोनों स्थान पर छोटा ऊ आया है। भानु में भी, न में भी छोटा ऊ लगा है और उदय में भी, उदय के आरंभ में भी ऊ स्वर आया है। इस प्रकार देखते हैं छोटा ऊ छोटा ऊ दोनों स्थान पर है, दोनों को मिलाकर बड़ा ऊ हो गया है। भानु भानु प्लस उदय, भानुदय, न पर बड़ा ऊ की मात्रा लग गया है। अब हम देखते हैं भू प्लस ऊर्ध्व। ये शब्द कुछ देखने में टफ लग रहे हैं, लेकिन इसको आप देखिए और समझिए। भ भ पर भी कौन सा मात्रा लगा है? बड़ा ऊ की मात्रा। बड़ा ऊ को हम अलग कर दिए हैं और ऊर्ध्व में भी देख रहे हैं बड़ा ऊ लगा है। दोनों का संयोग किए तो संयोग किए, दोनों को मिलाए तो बड़ा ऊ बन गया है। इस प्रकार भूर्ध्व हो जाएगा। इस प्रकार भूर्ध्व बन गया है। आप इसको दो बार तीन बार प्रैक्टिस कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। मोस्ट इम्पॉर्टेंट संधि चैप्टर है और आपको जब तक हिंदी पढ़ेंगे ये अक्सर क्वेश्चन आपके कंपटीशन एग्जाम में भी संधि से क्वेश्चन अधिकांश किए जाते हैं, इसलिए आप अच्छे से इसको समझने की कोशिश कीजिए। अब देखते हैं गुण स्वर संधि। सेकंड है मेरा गुण स्वर संधि। अब है इसका रूल क्या है कि जब अ या आ, आरंभ में कौन सा शब्द हम देख रहे हैं कि यहाँ पर आरंभ में सब अ या आया आया है, तो कह रहे हैं जब अ या आ के बाद जब ह्रस्व या दीर्घ, ह्रस्व मीन्स बड़ा, ह्रस्व मीन्स छोटा और दीर्घ मीन्स बड़ा, ई उ रील री आए, चाहे ह्रस्व ई आए या दीर्घ ई आए उससे नहीं मतलब है, यहाँ पर बस ई उ रील री आए तो क्रमशः ए ओ आर एल हो जाता है। यहाँ पर हम बुक में अच्छे से समझने में आपको प्रॉब्लम होती, बुक में समझ में नहीं आता, इसलिए हम नोट्स में इसको बिल्कुल क्लियर करके राइट किए हैं कि इसे आपको समझने में आ, समझ आसानी से आ जाए। अ प्लस ई कह रहा है सूत्र आपका, कह रहा है अ या आ के बाद, अ या आ के बाद जब ह्रस्व या दीर्घ ई उ री री आए तो क्रमशः ए ओ आर एल हो जाता है। ई आता है तो ए हो जाता है, उ आता है तो ओ हो जाता है, री आता है तो अर हो जाता है, री आता है तो अल हो जाता है, जो कि जैसे आपको एग्जाम्पल में बिल्कुल स्पष्ट करके दिखाया गया है। अ ई आ रहा है तो ए हो गया, आ या छोटा आए उसके बाद ई आ रहा है तो वहाँ पर ए होगा। बस अ ई का संयोग हो तो वहाँ पर बस हमको ये मानकर चलना चाहिए वहाँ पर ए हो जाता है। अ उ आता है तो ओ हो जाता है, चाहे वह छोटा उ हो या बड़ा उ। री आता है तो अर हो जाता है और री आता है तो अल हो जाता है। हम कल इसके आगे इसको और अच्छे से समझेंगे।